Welcome to civil engineering dose. आज मैं आप लोग को कुछ इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ जो मेडिकल प्रोसेस होता है after final selection in SSC JE, वो क्या कैसे होता है, क्या सारे प्रोसेस होते हैं उसमें, क्या सारे टेस्ट कराने होते हैं, ये सारी चीज़ों को हम लोग देखेंगे। इसमें 2019 और 2020 दोनों ही SSC JE के कैंडिडेट्स इसको देख सकते हैं, क्योंकि अगर कुछ दिक्कत है भी तो आप उस पर वर्क करके उसको सही कर सकते हैं जो अभी टाइम बचा है, क्योंकि आपके अभी ज्वाइनिंग में थोड़ा सा टाइम लगेगा तो उसमें आप लोग उस चीज़ को कर सकते हैं अगर कोई दिक्कत होगा तो। तो इसमें मैं पहले बता दूं कि जो बीआरओ के कैंडिडेट हैं वो जो है आ, मैंने बीआरओ पे जो मेडिकल का वीडियो बनाया था आप जाके वहां से देख सकते हैं, उसमें काफ़ी क्लैरिटी के साथ मैंने बताया है क्या सारे टेस्ट होते हैं, तो आप वहां से वो आइडिया ले सकते हैं। रेस्ट जो कैंडिडेट बच गए हैं जो C P W D, C W C, M, M E S और एन टी आर ओ के हैं। एम ई एस जो है 2019 में नहीं है लेकिन 2020 में है, तो आप लोग देख सकते हैं कि क्या सारे प्रोसेस हैं, क्योंकि कॉमन ही प्रोसेस है उसका। तो ये जो फॉर्मेट है मेडिकल का वो सी पी डब्ल्यू डी का है और करीब करीब सेम फॉर्मेट होता है हर एक में, ठीक है, क्योंकि टेस्ट करीब करीब सेम होते हैं, क्योंकि इंडियन रेलवेज, आर्मी इस सब में टेस्ट काफ़ी टफ होता है। इसमें नॉर्मल से टेस्ट होते हैं जो हम लोग को नॉर्मल वर्क करने में ईजी हो, ठीक है, इस तरह का हमारा बॉडी फिट होना चाहिए। इसमें जो पहला टेस्ट है, ये तो जैसे फॉर्मेट है, तो सी पी डब्ल्यू डी के केस में आप लोग थोड़ा कुछ सुन रहे होंगे कि थोड़ा मेडिकल प्रोसेस अलग तरीके से हुआ था, वो सिर्फ नॉर्थ रीजन में हुआ था, बाकी सारे जोन्स में जो है आपका प्रोसेस सेम हुआ था जो पहले हुआ करता था, ठीक है। तो सी डब्ल्यू सी और M E S N T R O में क्या है, करीब इसी तरह का फॉर्मेट होता है और थोड़ा सा अगर माइनर चेंज भी आता है उस वाले फॉर्मेट में तो बस यही होता है, जो सारे टेस्ट होते हैं वो सारे टेस्ट का डिटेल होता है उसमें, और वो जो भी सिविल सर्जन या डिस्ट्रिक्ट सी एम ओ होते हैं वो उसको फिल कर देते हैं कि जैसे विजन सिक्स बाई सिक्स है तो वो लिख देते हैं इस तरह से। तो सबसे पहले आपका क्या है कि ये फॉर्मेट आपको डिपार्टमेंट की तरफ से मिल जाए या वेबसाइट वगैरह पे मिल जाता है। ये इस फॉर्मेट को आपको सिविल सर्जन ऑफिस में जाना है और या डिस्ट्रिक्ट सी एम ओ के पास जाना है, और वो इस फॉर्मेट को देख के आपको जो सारे टेस्ट हैं वो सारे टेस्ट करके इस फॉर्मेट को बना के आपको दे देंगे। बाकी डिपार्टमेंट का मैं बता रहा हूँ जो C W C, M E S और बी आर ओ हैं, और वो at the time of joining या पहले अगर वो भेजने बोले तो भेज के आप लोग उसको सबमिट कर सकते हैं, या at the day of joining भी ले जा सकते हैं। तो इस में मैं बता दूं कि डिटेल्स जो है, अगर वो लोग फॉर्मेट देते हैं अलग से तो उस फॉर्मेट को वो डॉक्टर ही, सिविल सर्जन ही फिलअप करके पूरा चीज़ डालेगा और आप उसको जो है टेस्ट करवा के भेज देंगे। सी पी डब्ल्यू डी में क्या है कि यही फॉर्मेट होता है और यही फॉर्मेट जो है बनवा के हमको देना होता है। लेकिन इस बार जो 2018 बैच थे उनका क्या हुआ था कि नॉर्दर्न रीजन में उनका जो एक लेटर भेजा गया था मेडिकल करने के लिए, जो ऑफिशियली होना चाहिए, कॉन्फिडेंशियल होना चाहिए ये चीज़ें, तो लेटर भेजा गया था डिस्ट्रिक्ट सीएमओ के पास, सिविल सर्जन के पास, और उन्होंने और एक लिस्ट भी आ गई थी कि आपका मतलब कैंडिडेट को ये पता था कि उनका मेडिकल कहाँ जाना है, वो वेबसाइट पे आ गया था और वहाँ जाके जो है बच्चे अपना टेस्ट करवाएं सारा और कॉन्फिडेंशियली जो है सिविल सर्जन या डिस्ट्रिक्ट सीएमओ ऑफिस से वो मेडिकल सर्टिफिकेट जो है वापस रीजनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट को भेज दिया गया था। नॉर्दर्न रीजन के लिए सीपीडब्ल्यूडी में ऐसा प्रोसेस हुआ था, पहली बार इस तरह का हुआ था और यही फॉलो होने वाला है आगे भी, ठीक है। जिनका भी सिलेक्शन सीपीडब्ल्यूडी में वो भी नॉर्दर्न रीजन में हुआ है, उनका यही प्रोसेस होने वाला है। और रेस्ट जो भी जोन है उनमें ये प्रोसेस हुआ था कि जो जोन अलॉटमेंट हो गया था उसके बाद मेडिकल बच्चे जो है इसी फॉर्मेट को लेके गए थे सिविल सर्जन के पास और उनका सारा टेस्ट हुआ और वो बच्चे खुद से उसको सेंड कर दिए थे, ठीक है। तो ये process rest of the zone में हुआ था। मे बी इस बार हो सकता है कि नॉर्दर्न जोन को फॉलो करते हुए रेस्ट जोन भी ऐसा करें, मे भी हो सकता है। और ये भी हो सकता है जैसा 2018 में हुआ था कि नॉर्दर्न रीजन के बच्चों को लेटर भेजा जाए वहाँ डिस्ट्रिक्ट सीएमओ और फिर जिस तरह से मैंने बताया है उस तरह का प्रोसेस हो। इससे कोई इशू नहीं है, आप फिट हैं, कोई दिक्कत नहीं है। रेस्ट जो डिपार्टमेंट है उसमें भी ये चीज़ हुआ था कि ये फॉर्मेट को आपको लेके जाना था सिविल सर्जन के पास और सारे टेस्ट करवा के आपको वापस at the day of joining दे दो या बिफोर ज्वाइनिंग, वो आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा वेबसाइट के पे कि एम एस हेडक्वार्टर के वेबसाइट पे, सी डब्ल्यू सी या एन टी आर ओ के वेबसाइट पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, या बाय मेल भी वो लोग इंटीमेट कर देते हैं। आप लोग कॉल भी कर सकते हैं हेडक्वार्टर वगैरह में कि क्या कैसे प्रोसेस हो रहा है। अब टेस्ट हम लोग जान लेते हैं जो नॉर्मल टेस्ट है, जैसे बीपी हो गया आपका, एक्सरे चेस्ट का हो गया, एक्सपेंशन वगैरह भी वो लोग देखते हैं कहीं कहीं कि चेस्ट एक्सपेंशन जो है कुछ एक प्रिस्क्राइब नोटिफिकेशन में आप लोग देख लेंगे, उससे कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। इसमें एक्चुअली क्या है कि कुछ जगह फैसिलिटीज़ उतनी नहीं है जो टेस्ट होने चाहिए, तो वहाँ पे वो लोग टेस्ट करते ही नहीं है, तो उस वो हमारी दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो वो सारे टेस्ट जैसे हम लोग का प्रॉपर लेटर भेज के किया गया था तो प्रॉपर टेस्ट हुआ था सारा चीज़ का। उसी तरह से जैसे दिल्ली वगैरह में बहुत बढ़िया टेस्ट होता है क्योंकि सारी फैसिलिटीज़ हैं यहाँ, तो सारे टेस्ट होते हैं करीब करीब। तो उसमें जो नॉर्मली होते हैं टेस्ट वो ब्लड टेस्ट हो गया आपका, एक्सरे हो गया, ब्लड टेस्ट से ही आपका ब्लड ग्रुप पता चल जाता है, वो चीज़ हो गया, बीपी का टेस्ट हो गया, फिर आपका विज़न, विज़न जो है अच्छे से वो लोग चेक चेक करते हैं और कोई भी आपको फॉल्स चीज़ें नहीं करेंगे, सही करेंगे, इसीलिए आप उस पर ध्यान देंगे कि चीज़ों को सही से करवाएं। फिर आपका विज़न हो गया, कलर विज़न हो गया। उसके बाद आपका क्या है कि थोड़ा मूवमेंट वगैरह देखते हैं, हैंड वगैरह का, पैर वगैरह का मूवमेंट देखते हैं कि वो फिजिकली कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है उसे, ठीक है, मतलब मूवमेंट वगैरह में। उसके बाद कुछ जगह ईयर वगैरह भी चेक करते हैं, टीथ वगैरह चेक करते हैं कि सही है या नहीं है, सही है। टीथ वगैरह में बहुत बड़ा इशू नहीं है उस चीज़ का कि आपका टीथ में जैसे कुछ का येलोइश या इस तरह का होता है तो उसका कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है, ठीक है।
और उसके बाद जो है आपका विज़न, ये सारा चीज़ हो गया। तो करीब करीब यही सारे टेस्ट हैं आपके जो होते हैं। एक्सरे वगैरह कुछ बार होता है क्या कि पैसे वो लोग हॉस्पिटल वाले जो है मतलब पैसा खर्च नहीं करना चाहते हैं तो वो आपका टेस्ट जो है अलग से कराते हैं, तो आपको पे करना पड़ेगा उस सारे टेस्ट के लिए। तो वो सब इशू नहीं है। एट द डे हमें ज्वाइनिंग चाहिए तो हम ये चीज़ों को करना पड़ेगा हम लोग को। और ये सारे टेस्ट जितने भी होते हैं वो सारे हो के फिर आपको रिपोर्ट जो है वो अपने पास रख लेते हैं और रिपोर्ट के हिसाब से जो भी चीज़ें होती हैं उनको ये फिलअप करके, तो इसमें हम लोग ध्यान रखेंगे जो फिट हैं अच्छे से हैं, तो जो अदर डिपार्टमेंट वाले भी हैं तो वो लोग जो है इसमें बहुत कुछ लिखवाने की कोशिश ना करें। जैसे एक्सेप्ट है तो यहाँ आप नील लिख सकते हैं, एक्सेप्ट के बाद आप लोग नील लिख सकते हैं। जिनका ग्लासेस है सिक्स बाई सिक्स जो है विद ग्लास, तो आप लोग लिख सकते हैं six by six with glass, उससे ज़्यादा कुछ करने की इसमें ज़रूरत नहीं है। आप लोग ध्यान देंगे कि यहाँ डिटेल्स वगैरह सही से फिल करवाएं, ठीक है। फिर फ़ोटो सही से लगाएं और फ़ोटो में जो है वो अटेस्ट ज़रूर कराएं, साइन करा मतलब फ़ोटो पे साइन करा के फिर मोहर भी लगवा दें तो अच्छा होगा। ये सारी चीज़ें भी ध्यान देंगे। CPWD वाले कैंडिडेट खास तौर पे ध्यान देंगे और बाकी डिपार्टमेंट वाले भी कि सिग्नेचर ऑफ सिविल सर्जन होना चाहिए, नेम इन कैपिटल उस डॉक्टर का होना चाहिए, नेम इन कैपिटल डेजिग्नेशन उनका लिखा होना चाहिए कि वो सीएमओ है, सिविल सर्जन क्या है, और उनका सील लगाना चाहिए, बच्चे का सिग्नेचर और यहाँ प्लेस आपको जो है लिखना है। ये सारी चीज़ें जो है डेट वगैरह लिखना है, ये सारी चीज़ें मैंडेटरी है। आप जैसे कुछ में क्या होता है कि नेम इन कैपिटल लिखना है तो आप कोशिश करें उनसे उनसे जो ऐसे बनवा रहे हैं जो दूसरे डिपार्टमेंट के हैं कि आप कैपिटल लेटर में उन चीज़ों को लिखवाएं। सिग्नेचर वगैरह सही है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो नेम वगैरह डेजिग्नेशन ये सब आप लोग कैपिटल में ज़रूर से लिखवाएं, जिससे कोई इशू ना आए कि उनको पढ़ने में कोई दिक्कत हो जाए, ठीक है। और फ़ोटो वगैरह। और इसमें क्या था, CPWD में जो नॉर्दर्न रीजन में था वो उसमें तीन फॉर्मेट भेजा गया था, फिट, टेम्प्रोरी अनफिट और परमानेंटली अनफिट, ठीक है। तो जो भी जैसा रिपोर्ट होगा उस बेसिस पे आपके उस फॉर्मेट को भेजा जाएगा, ठीक है। तो बहुत बार ये भी दिक्कत होता है कि फिट वाला अनफिट भेज दिए, अनफिट फिट भेज दिए, इस तरह से। तो उस तरह से आप लोग देख लेंगे कि क्या फॉर्मेट है, मेडिकली फिट वाला सर्टिफिकेट जो है आपका जाए। तो यही सारा कुछ प्रोसेस है। आपको अगर और कुछ डाउट है इसके रिगार्डिंग तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और एक बात कि जिनका six by six with glass है उनका कोई दिक्कत नहीं है, six by six with glass eligible है। CPWD में भी, CWC, MES ये सारे में जो है, CPWD में तो एलिजिबल है, बाकी में भी एलिजिबल है, बस शायद MES में फोर पावर तक का कुछ मैंने सुना था, लेकिन कोई इशू नहीं है उसका, ठीक है।
उसके बाद मैं एक बात बता दूं कि CPWD में कलर विज़न अलाउड है, उसमें कोई इशू नहीं है। 18, 19, 20 सबका RTI reply आ चुका है, सब में अलाउड है और लड़के ज्वाइन किए हैं जिनका कलर विज़न था वो भी, ठीक है। तो उसका कोई सिर्फ C P C P W D बता रहा हूँ, बाकी में जो है एलिजिबल नहीं है कलर ब्लाइंडनेस, ठीक है। तो ये चीज़ों का ध्यान रखेंगे। और भी जो भी डाउट है वो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिए। इन्फॉर्मेशन अच्छा लगे दोस्तों तक भी शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you.